हलो फ्रिंट्स वैलकम टू विजय जोम किचिन में आपकी दोस नैंसी आज मैं आपके लिए लेक्या हूँ एक ऐसी रेसिपी जो आपने आज से पहले बिल्कुल भी ना तो बनाई होगी और ना ही कही खाई होगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी और बनाते है मसालेदार पराठे बनाने के लिए यहां पे मैंने लिया है यह वड़ा पाउ का मसाला इसकी रेसिपी अगर आपको देखनी है तो इसका लिंक में आपको आई बटन पर दे दूगी बहुत ही टेस्टी मसाला लगता है और बहुत ही जटपट बन जाता है और लेफ्ट ओव जो हम नॉर्मल अपने रोटी के लिए मलते हैं वही आटा है इसका मैं इस टाइप से लोई लेके और इसका हाथ से प्रेस करते वे एक गोला सा बना लूँगी मैं तो कटोरी शेप दे दूँगी और ये मसाला मैं इसके अंदर एड कर दूँगी अगर अभी तक आपने मेरे बड़े पाओ की रेसिपी नहीं देखिए तो वह आप रेसिपी जाके देखिए वह बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और ये मसाला कई बार होता है हम घर पे बनाते हैं और वह बच जाता है इसका यूज कैसे करें कि डेली डेली बड़ा पाओ तो बना के नहीं खा सकते और थोड़ी भी नहीं बनता मसाला जादा ही बनता है क्वांटिटी में तो एक्स दे आप इससे ब्रेकफास में यम्यमी पराठे भी बना के खा सकते तो पहले दिन अपने घरवालों को बड़ा पाओ बना के किला के खुश कीजिए नेक्स दे यम्य से पराठे बनाईए इस प अब Haar आप इस टीप से घरवालों को गाम करता है और आप इस टाइप से पराठा के जरूर देखेंगा बहुत हीऀ फॉर्म है इस टाइफ से पराठा बनाते में अगर तो बहुत flakka लगता है खाने में भी और ज्यादा घीतेल होता और पराठे का पराठा भी हो जाता और अब क्या करूंगी यह मेरा पराथा अच्छे से कुक हो गया है इसे मैं निकाल लूँगे एक साइड और तवे पर डाल दूँगी दूसरा पराथा सिखने के लिए इसे अब हम सर्फ कर लेते हैं सर्फ करने के लिए यहां पे लिए है मैंने यम्मी सा करेला इसके साथ गर्मी चाय तो हमारी ब्रेकफास्ट में जरूर चलती है तो यहां पे यह में यम्मी सी ब्रेकफास्ट की प्लेट रेडी हो गया लेफ्ट ओवर मसाले से तो अगर आपको मेरी यह रेसेपी अच्छी लगी हो पसंद आयो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करके झाल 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 झाल